गुड मॉर्निंग, सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है सारे लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को यूएई, गल्फ और इंडिया से जुड़ी कुछ ज़रूरी अपडेट देना चाहूँगा, ज़रूरी न्यूज़ देना चाहूँगा। आपको इस वीडियो में आगे जानने को मिलेगा अभी करंट टाइम पे क्या चल रहा है गल्फ में और इंडिया में। सोशल मीडिया के ऊपर एक वीडियो काफ़ी तेज़ी से वायरल हो रहा है, जहां पे आप साफ देख सकते हैं कि एक चलते विमान के अंदर से भाई ने गेट खोल दिया, जिसकी वजह से क्या हुआ कि पूरे विमान में खलबली मच गई। क्या है पूरा वाक्य ये जानेंगे। साथ ही साथ इंडिया में अभी पहलवानों के द्वारा प्रोटेस्ट किया जा रहा है, साथ साथ उस पर लाठीचार्ज भी किया जा रहा है, उनको मारा भी जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब ने नई संसद भवन का निर्माण किया। सबसे पहले ये जो आप वीडियो देख रहे हो, इस वीडियो को लेके सोशल मीडिया ऊपर काफ़ी ज़्यादा मिथ है। मिथ ये है कि कोई इसे कहाँ का बता रहा है, कोई इसे कहाँ का बता रहा है, इसलिए मैं इस वीडियो की पुष्टि नहीं करूँगा। लेकिन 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 इस वीडियो को उठाने का और आप लोगों को बताने का तात्पर्य सिर्फ इतना है कि ये वीडियो कहाँ का है, मैटर ये नहीं करता, मैटर ये करता है इस वीडियो के अंदर जो हुआ है। क्या आप ये सोच सकते हैं कि कोई भी बंदा अगर चलती हुई प्लेन में अगर कोई गेट खोल देता है तो क्या स्थिति बनने वाली है? क्या आपने कभी सोचा है? जी हाँ, बिल्कुल। जैसे ही कोई भी बंदा अगर इतनी ऊंचाई पे आकर किसी फ्लाइट का गेट अगर खोलता है तो उसके अंदर इतना ज़्यादा तूफान मच जाएगा, जिसकी वजह से तय है कि अगर किसी ने सीट बेल्ट नहीं लगा रखा तो जाहिर सी बात है वो फ्लाइट के बाहर जा सकता है। साथ ही साथ अगर वो उस लेवल पे है जहाँ पे ऑक्सीजन का लेवल भी नहीं होता, वहाँ जितने भी लोग हैं सबकी जान के ऊपर बनाती है। इस वीडियो की पुष्टि करना एक बड़ी वजह नहीं है, वीडियो को समझना और वीडियो से सतर्क हो जाना एक सही वजह है। क्या ये होना नहीं चाहिए कि अगर ऐसा कुछ होता है, मान लीजिए अगर कोई गेट खोलता है, सबसे पहले जो फ्लाइट का कैप्टन है उसे पता होना चाहिए, साथ साथ जब वहाँ के जो क्रू मेंबर हैं उनको भी ये चीज़ पता होनी चाहिए। अगर ऐसा कुछ अलार्म आता है तो वो बनाना चाहिए, क्योंकि ऐसे वीडियोस आपको आए दिन देखने को मिलते हैं। अब कोई फ्लाइट के अंदर से शीशा तोड़ देता है तो कोई गेट खोल देता है। अब ये सारी चीज़ें ना कहीं ना कहीं टेंशन करने वाली चीज़ें हैं कि यार जब हम कभी ट्रैवल कर रहे होते तो भगवान ना करे कि कभी ऐसा सिचुएशन आए जिसकी वजह से हम जो है इस समस्या में फंसें। तो इससे थोड़ा सतर्क रहें और सावधान रहें। दूसरी जो अपडेट आ रही है वो है पहलवानों को लेकर। इंडिया में जैसा कि आप सभी को पता है, एक बीजेपी नेता हैं जो कि पांच बार के सांसद हैं, उनके ऊपर पहलवानों ने कुछ एलिगेशंस लगाए हैं, जो कि ये बताया जा रहा है कि उन्होंने लड़कियों को सेक्सुअली हरेसमेंट किया है, हरेस किया है। जी कम से कम ये आज एक महीने से ऊपर हो गया है ये जो प्रोटेस्ट हो रहा है, और काफ़ी ज़्यादा मात्रा में लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं। कई विपक्षी पार्टियां भी हैं जिसमें कि कांग्रेस और एएसपी, आज़ाद समाज पार्टी के जैसे करके, और अरविंद अरविंद केजरीवाल भी हैं जो कि वहाँ पे जाके पहलवानों का समर्थन दे रहे हैं। ऐसे ऐसे कई अपोजिशन पार्टी में से लोग हैं जो कि ये कह रहे हैं कि पहल पहलवानों को इंसाफ मिलना चाहिए। अब आखिरकार इसकी क्या सच्चाई है तो एक जांच का विषय है। लेकिन जैसा कि आप सभी को पता है कि आज हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक नया संसद भवन का उद्घाटन किया है, जहां पर कुछ पहलवान, कुछ जो धरना प्रदर्शन करता है वो लोग वहां पे जाना चाहते थे और वहां पे कुछ ना कुछ प्रोटेस्ट की संभावना बन रही थी। ऐसा होने पर जब लोग जाने लगे तो उनके पास परमिशन नहीं थी कि आप वहां जाओ, लेकिन फिर भी कुछ लोग एंटर करने की कोशिश कर रहे थे। तो वहां पर पुलिस के द्वारा कुछ हाथापाई भी की गई, कुछ पहलवानों को चोटें भी आई हैं और ये कहीं ना कहीं निंदनीय है। और एक ये ये जांच और समझ का विषय है कि इसका कोई ना कोई निष्कर्ष निकलना चाहिए। हमारी इतने, इतना बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन है और इतनी बड़ी प्रायोरिटी है हमारे पूरे इंडिया की कि जो लोग भी समझदार हैं, जो लोग भी समझते हैं, वो इस चीज़ को निष्पक्षता से जांच कराएं। आज के समय में इतने बड़े बड़े उपकरण आ चुके हैं कि हर एक बंदे की अंदर की बात को हम निकलवा निकलवा कर बाहर रख सकते हैं। ऐसे विकसित देश, जो एक देश अपने आप को आने वाले समय में विश्वगुरु देख रहा हो, विश्वगुरु की समझ पे हो, वहाँ पे जो इंडिया के गोल्ड मेडलिस्ट हैं, जिन्होंने देश को अपने अपने लेवल पे रिप्रेजेंट किया हो, इंटरनेशनल मंच पे भारत का मान सम्मान और नाम सब कुछ बढ़ाया हो, अगर उनके साथ ऐसा कुछ होता है तो एक ये कहीं ना कहीं चिंता का विषय है और जांच का भी विषय है। और वहीं पर कुछ रूरल पार्टी की तरफ से ये भी कहा जा रहा है कि ये जो पहलवान है इस समय मौजूदा सरकार को गिराने के लिए, मौजूदा सरकार के ऊपर लांछन लगाने के लिए ऐसा कर रहे हैं। अब ये तो खैर नहीं पता, लेकिन लॉ है, सुप्रीम कोर्ट है, जहां पे इस इन सारी चीज़ों का निवारण हो सकता है और रूरल पार्टी को भी इसके बारे में संज्ञान लेना चाहिए। इसकी जो भी समस्या है उसकी तह तक जाके पहलवानों को इंसाफ मिलना चाहिए अगर वो सही है। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।